I am Neelam and I am bringing dashing and most demanding music selves in front of you और साफ में होगा म्यूजिक का तरका So you people out there watch and hear what your favorite singer says in my show called Chetan Chet Don't forget to watch it सन 2008 में See Television Network से अपने शोबिस सफर का आखास करने वाली पाकिसान की मारूफ और मखबूल अधकारा नीलम मुनीर की सोशल मीडिया पर एक वीडियो वाइरल हो रही है जिसमें शादी के सवाल पर सहाफी पर बरस पड़ी 31 साला खूबरू अधकारा की शादी से मतालिख मतादित बार अफवाह सर गरम रह चुकी है मगर वो हर बार इन अफवाहों की तरदीर कर देती है दूसरी तरफ हाल ही में सोशल मीडिया के मुक्तलिफ पेजिस पर अधकारा नीलम मुनीर की एक मुक्तसर सी वीडियो वाइरल हो रही है जिसमें वो किसी एवार्ड शो के दौरान शादी से मतालिक पूछे जाने वाले सवालात पर काफी बरहमी का इसार कर रही है वाइरल वीडियो में अधकारा से सवाल किया गया कि जिसके जवाब में नीलम मुनीर ने सहावी पर बरहमी का इज़ार करते हुए कहा कि आप लोगों को मेरी शादी की इतनी परवा क्यों है मुझे कोई टेंचन नहीं है मैं अभी काम करना चाहती हूँ ऐसे सवालात अभी ना करो ख्याल रहे कि माज़ी में शादी से मतालिक बात करते हुए उन्हों ने कहा था कि मेरी शादी की खबर मद्दाहों को अचानक ही सुनने को मिलेगी लेकिन मैं शादी सादगी से करूँगी वाज़ रहे कि सी टेलिविजन नेटवर्क के एग्जेगेटिव प्रोडियोसर जमील उतीन ने आज से करीबं 15 साल कबल अपने मारूफ शो चिट एंड चैट में बतार होस कास्ट किया था इस शो में नील मुनीर महस 15 साल की थी इस शो की मकबूलियत ने नील मुनीर के लिए शो बिस की दुनिया के लिए तमाम रास्ते खोल दिये और आज वो पाकिस्तान के सब पाय उबल की अधाकारा में शामिल है जमील उदीन का कहना है कि अगर नीनम मुनीर अपनी शाद में बदू करेंगी तो वो ज़रूर शरीक होंगे उन्होंने कहा कि वो हमेशा नीनम मुनीर के लिए दौा को रहते हैं और चाहते हैं कि वो अपना मकाम बना कर रखें के वो रहते हैं कि वो यह वो अबड़ जया रहते हैं